क्योंकि एक सोसाइटी हमारी ऐसी है कि जी इस बच्चे के साठ परसेंट आए, इसको एक हेलो स्टूडेंट्स, welcome back. मैं हूं Ishan, I hope you all are good and fine. और अब हम बात करने वाले हैं बोर्ड्स के बारे में। देखो, बोर्ड एक ऐसा वर्ड है जो भी स्टूडेंट class 10th और 12th में होते हैं, बोर्ड का नाम सुनते ही हाथ पैर फूल जाते हैं और पता नहीं भैया एग्जाम में क्या होगा। बोर्ड तीन घंटे का होता है और उस तीन घंटे के लिए बच्चों के अंदर तीन चार महीने पहले से एनएक्साइटी बढ़नी स्टार्ट हो जाती है कि बोर्ड पता नहीं कैसा जाएगा, बोर्ड में पता नहीं कैसे मार्क्स आएंगे। देखो, एक एनएक्साइटी का कारण ये है बोर्ड की होने का कि ये जो 10th और 12th के मार्क्स होते हैं इन्हें आगे प्रायोरिटी देते हैं। कोई भी आपसे ये नहीं पूछा कि आपके एट्थ के मार्क्स कितने हैं, आपके सेवन्थ के मार्क्स कितने हैं, आपसे क्या पूछने वाला है कि आपके 10th मार्क्स कितने हैं, आपके 12th मार्क्स कितने आए हैं। तो बोर्ड में डर इसलिए होता है एक बड़ा कि वहाँ के मार्क्स जो होते हैं वो बहुत ही प्रायोरिटाइज हो जाते हैं और उसी मार्क्स के आधार पर बच्चों को आगे कैरियर चूज करना पड़ता है। अगर 12th में कम आए तो अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा, अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा तो अच्छी जॉब नहीं लगेगी, अच्छी जॉब नहीं लगेगी तो फिर दिक्कत ही दिक्कत है, ठीक है। और अगर 10th में कम नंबर आए तो ये 10th के नंबर हमेशा वैसे कभी काफ़ी जुड़ते तो नहीं है, 10th के नंबर याद नहीं देखे जाते, बट एक 10th का मायने रखता है कि ऐसी निगाह से देखा है कि ये तो कुछ नहीं कर पाया, ये तो लूज़र है, या जिसके नब्बे परसेंट आ गए उसको ऐसे देखेंगे पता नहीं उसे सर पे बिठा लेंगे। तो एक तो ये है हमारी नेगेटिविटी है सोसाइटी के अंदर कि बच्चों को मार्क्स के ऊपर वो जज करते हैं कि ये बच्चा ऐसा, ये बच्चा ऐसा। तो कहीं ना कहीं फियर लाता है कि अगर हमारे इतने अच्छे नंबर नहीं आए हैं जो एक्सपेक्टेड है सोसाइटी से या जो एक्सपेक्टेड है हमारे लिए, हमें जो मार्क्स लाने हैं अगर वो नहीं आए तो क्या होगा। तो एक ये फियर बनता है। दूसरा फियर कब बनता है, जब हमारी कुछ भी तैयारी ना हो और बोर्ड में हमें जो एक्सपेक्टेड मार्क्स हैं वो हमारे नहीं आ पाएंगे इतनी कम तैयारी में। सपोज करो आपके पंद्रह चैप्टर हैं और पंद्रह चैप्टर में से आपको तीन चैप्टर आते हैं, तो वहाँ क्या हो रहा है, वहाँ पर आपकी तैयारी नहीं है, और जब आपकी तैयारी नहीं है तो क्या होगा, मार्क्स बिल्कुल भी अच्छे आने, अपने एक्सपेक्टेड मार्क्स जो हैं वो बिल्कुल नहीं आएंगे आपको। तो ये दो कारण हैं जिनकी वजह से आपके मार्क्स नहीं आते हैं। और जिस, जि, जिन बच्चों के बोर्ड में कम मार्क्स आते हैं उन्हें आगे बहुत ज़्यादा चीज़ें झेलनी पड़ती है, ऐसा कहा जाता है। बट I don't think ऐसा नहीं है, मार्क्स पर चीज़ें जस्टिफाई नहीं है बिल्कुल भी। एक आपके अंदर टैलेंट होना चाहिए, मेन बात यह है। अब हम बात करते हैं बच्चों ने कुछ नहीं पढ़ा, फियर बढ़ता जा रहा है, फियर को कैसे कम करें, इस फियर को। देखो, सबसे पहला फियर ये होता है एग्जाम हॉल का। एक एग्जाम हॉल में बच्चे समझते हैं पता नहीं हम किस जगह बैठे हैं, पता नहीं अभी ये टीचर आएंगे, हम एक पेपर देंगे, हम वो पेपर कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। सबसे मेन बात है कि एग्जाम हॉल, तो वो एग्जाम हॉल का फियर आपको घटाना है कैसे, अपना एक रूम या अपने फ्रेंड के घर चले जाओ, ठीक है, और वहां पर क्या करना है आपको, पेपर सोल्व करो। मतलब फ्रेंड के घर ये नहीं जाके, फ्रेंड के घर वैसे पढ़ाई नहीं होती, सबको पता है, ठीक है। मेरा मानना है कि अपने घर से अलग आपको पता चलेगा कि हमें एक एग्जाम हॉल मिल गया है इस तरीके का, तो एक फियर कम हो जाएगा, ठीक है। या फिर अपने घर में भी आप यूज़ कर सकते हैं, मतलब कि एक कमरे में बैठ जाएं कि तीन घंटे तक मुझे कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, I am solving paper. आप कोई पेपर सॉल्व करो, सीबीएसई के कितने सारे लेटेस्ट सैम्पल पेपर आए हैं वो पेपर आप निकालिए। जब तक आप पेपर सॉल्व नहीं करोगे सीबीएसई के लेटेस्ट सैम्पल पेपर जितने भी है, जब तक आपकी तैयारी नहीं हो पाएगी। उस जब आप वो पेपर सोल्व कर लेंगे तो आपको एक हैबिचुअल हो जाओगे एग्जाम के कि हमें तीन घंटे ये पेपर देना, इस तरीके का ऐसा पैटर्न हमारे एग्जाम में आएगा तो I will do definitely this kind of paper. तो अगर वो पेपर आए तो आप पक्का कर लोगे, एक फियर निकल जाएगा कि हाँ पेपर अगर हमें मिला तो हम कितने टाइम में करेंगे, क्या नहीं करेंगे, क्या नहीं करेंगे, ठीक है। दूसरा फेयर ये है कि कुछ बच्चों के बिल्कुल भी तैयारी नहीं है और बिल्कुल भी ये देखा जा रहा है कि जी अगर सैम्पल पेपर नहीं करेंगे तो नब्बे नहीं आएंगे, या फिर अगर हम ये वाला सैम्पल पेपर या इन भैया के नोट्स नहीं करेंगे तो नब्बे नहीं आएंगे। बिल्कुल गलत बात है। एनसीईआरटी करोगे आई गारंटेड 90 एनसीईआरटी अगर आप डीपली पढ़ते हो, क्योंकि मैं आपको बताऊं अब सीबीएसई रट्टाफिकेशन नहीं चेक करता, अब सीबीएसई चेक करता है या फिर कोई सा बोर्ड हो, अब पैटर्न चेंज हो गया है। अब देखा जा रहा है कि बच्चे ने एनसीईआरटी बीच में से पढ़ी है या नहीं, एनसीईआरटी को आपने डीपली पढ़ा या नहीं, ठीक है। तो आप एनसीईआरटी को अगर जितना डीपली पढ़ें, क्योंकि वहाँ से आपको short question answer type, multiple choice question और जितने भी आपके जो भी बीच में असर्शन पूछे जाते हैं that data based on NCERT. तो एनसीईआरटी एकदम पक्की करके चलिए, अदरवाइज मार्क्स नहीं आने के सारा फियर का फियर ही रह जाएगा। एनएक्साइटी में जितना ज़्यादा एनएक्साइटी में आते चले जाएंगे मार्क्स उतने ज़्यादा कम होते चले जाएंगे। सीरियसली बताओ, प्री बोर्ड सबसे ज़्यादा रुकावट है बोर्ड में मार्क्स ना लाने की। देखो मैं चाहता हूँ, आ, मैं मानता भी हूँ कि प्री बोर्ड होने चाहिए सबके और आ, सब बच्चों को प्री बोर्ड से अपनी तैयारी का पता चल जाता है, पर प्री बोर्ड कहीं ना कहीं मैं ये भी चीज़ मानता हूँ कि प्री बोर्ड अगर आपका कोई पेस या आपका कोई फ्लो है, उस प्री बोर्ड वो प्री बोर्ड उस पेस को उस फ्लो को रोक देता है, बीच में जो पंद्रह दिन का एक गैप आ जाता है। प्री बोर्ड पंद्रह दिन चलते हैं या दस दिन चलते हैं, वो दस दिन आप पेपर देते हो, ठीक है, उसमें आपके जितने मार्क्स हैं वो जस्टिफाई नहीं करता आपकी कितनी तैयारी है। पर अगर उन प्री बोर्ड की वजह से आपके बोर्ड में रुकावट आई है तो मेरे ख्याल से प्री बोर्ड बहुत ही ज़्यादा एक हिंड्रेंस का वर्क करेंगे आपको बोर्ड की तरफ अच्छे मार्क्स ले आने की तरफ, ठीक है। तो अच्छे मार्क्स के लिए मैंने आपको बताया एनसीईआरटी प्रिपेयर करो, सबसे पहले सैम्पल पेपर की तैयारी करो जितने आप कर पाओ। अगर आपके जितने भी क्वेश्चन होना है करो, दोबारा तैयारी करो। सबसे मेन सबसे बढ़िया पॉइंट जिसके बिना कुछ नहीं है, प्रैक्टिस। मैं आपको कभी हमेशा कहता हूँ प्रैक्टिस जरूर करें, कुछ भी चीज़ ट्राई कर लो, मेरी वीडियो देख लो, दुनिया भर की वीडियो देख लो, किसी भैया की, किसी भी टीचर की, किसी भी सर की वीडियो देख लो, जब तक प्रैक्टिस नहीं होगी, जब तक एनसीईआरटी नहीं पढ़ोगे कुछ नहीं हो सकता। एनसीईआरटी की दबा दो प्रैक्टिस करिए, दो घंटे तीन घंटे दो दो बार एनसीईआरटी करिए और सैम्पल पेपर करिए, नाइन्टी, नाइन्टी से आपको कोई नहीं रोक सकता। मेरा तो यही मानना है, मैं ये मानता हूँ फियर खत्म हो जाएगा सारा और अच्छे नंबर आएंगे और आप अपना एग्जाम में इसको ज़रूर देखेंगे। तो आप फालतू घुमान फिराने की बात मेरी नहीं है, ये बात कोई भी कहीं लिखी हुई नहीं है, सब अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। जब मैं तैयारी करता था मैं इस तरह से तैयारी करता था, मैं बिलीव करता हूँ प्रैक्टिस में, और शायद आपको भी बिलीव करना चाहिए क्योंकि जितनी ज़्यादा आप चीज़ों को पढ़ेंगे समझेंगे उतना ज़्यादा आपको क्लियर होगा। तो एनसीईआरटी पढ़ें, सैम्पल पेपर करें, चाहे class 12th में चाहे 10th में, एनसीईआरटी और सैम्पल पेपर करें जरूर, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली आपको बोर्ड में, आई गारंटेड। और अगर कोई भी करे तो एक बार कमेंट में जरूर बताएं, लाइक करें वीडियो को, शेयर करें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।